Anant Ambani और RadhikaMerchant का दूसरा प्री वेडिंग कार्ड आया सामने। चार दिनों तक क्रूज पर चलेगा जश्न, जानें क्या है खास। Anant Ambani और RadhikaMerchant इन दिनों अपने दूसरे प्री वेडिंग फंक्शन को लेकर चर्चा में हैं। ये दोनों जुलाई में शादी के बंधन में बंधने वाले हैं, लेकिन इससे पहले वह इटली में एक बार फिर से ग्रैंड फंक्शन करने वाले हैं, जिसके लिए दोनों ने उड़ान भर ली है। इस बीच फंक्शन का इनविटेशन कार्ड वायरल हो रहा है। मुकेश अंबानी और नीता अंबानी के छोटे बेटे Anant Ambani भी अपनी लाइफ के नए चैप्टर को शुरू करने जा रहे हैं। वह अपनी मंगेतर RadhikaMerchant से इस साल 12 जुलाई में शादी के बंधन में बंधने जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले इस होने वाले दूल्हा दुल्हन के लिए अंबानी परिवार ने ग्रैंड प्री वेडिंग फंक्शन का आयोजन किया है। दूसरी बार इस कपल का प्री वेडिंग होने जा रहा है, जिसके लिए अंबानी, मर्चेंट और बॉलीवुड के कई सेलेब्स ने उड़ान भर ली है। इन सब के बीच अब ग्रैंड प्री वेडिंग फंक्शन का इनविटेशन कार्ड वायरल हो रहा है, जिसे देखकर आपके होश उड़ने वाले हैं। इटली के क्रूज पर होगा सेलिब्रेशन। मुकेश अंबानी ने अपने बेटे और होने वाली बहू के लिए इटली के क्रूज पर ग्रैंड प्री वेडिंग फंक्शन रखकर शानदार सरप्राइज दिया है। ये क्रूज इटली से फ्रांस तक की यात्रा के लिए निकलेगा और इस दौरान अंबानी परिवार समुद्र के बीचों बीच जश्न मनाते नजर आएगा। चार दिनों तक चलेंगे फंक्शन। Anant Ambani और RadhikaMerchant के दूसरे प्री वेडिंग कार्ड की फोटो वायरल हो रही है, जिसमें बताया हुआ है कि फंक्शन की शुरुआत 29 मई से होकर 1 जून तक चलेगी। व्हाइट और ब्लू कलर के इस कार्ड पर लिखा है ला विटे ई ऑन वियाजियो, जिसका अर्थ है जीवन एक यात्रा है। इन दिनों जब दोस्त एक साथ आएंगे तो यह जीवन भर का रोमांच होगा। इटली के इस शहर में शामिल होंगे मेहमान। इस कार्ड के मुताबिक प्री वेडिंग फंक्शन के लिए सारे मेहमानों को इटली में सिसिली के शहर पलेर्मो में शामिल होना है 29 मई को, जहां से सब एक साथ क्रूज पर शामिल होंगे। इस दौरान क्रूज पर फंक्शन वेलकम लंच थीम के शुरू होंगे। 29 मई की शाम को थीम तारों वाली रात है, जो अगले दिन ए रोमन हॉलिडे थीम के साथ आगे बढ़ेगी। 30 मई की रात की थीम ला डोलसे फार नियंटे है और इसके बाद रात 1 बजे टोगा पार्टी होगी। अगले दिन की थीम है we turns one under the sun, ले मास्करेड और पार्डन माय फ्रेंच। अंतिम दिन यानी शनिवार को थीम ला डोलसे वीटा होगी, जिसमें इटालियन समर का ड्रेस कोड होगा। इस कार्ड के बाद अब फैंस इस फंक्शन की तस्वीरों का इंतजार कर रहे हैं।